अमावस्या के एक दिन पहले, महीने की सबसे अंधेरी रात को शिवरात्री के नाम से जाना जाता है। ग्रह का सेंट्रिफ्यूगल फोर्स या अपकेंद्री बल एक खास तरह से काम करता है और ये बल उपर की ओर गती करता है। इस बात को अनुभब करते हुए योगिक परंपराओं ने ये नियम बनाया कि कोई भी इस रात को लेटेगा नहीं। आपकी रेड़ की हड़ी सीधी होनी चाहिए ताकि आप उर्जा के इस प्राकृतिक चड़ाव का पूरा लाब उठा सकें और उर्जा ऊपर की ओर जा सकें। पुराणों में ऐसी कई शानदार कहानिया हैं जो लोगों को बताती हैं इस दिन का महत तो क्या है और क्यों ये इतना खास है। करनाटक के कुछ इलाकों में इस रात बच्चों से कहा जाता है कि वो जाकर लोगों के घरों पर पत्थर फैके। उस दिन आप ऐसी शरारत कर सकते हैं और इससे अपराध नहीं माना जाता। दरसल आपको ऐसा करने के लिए शाबाशे मिलेगी क्योंकि आपने किसी ऐसे विक्ति को जगा दिया जो सो रहा था। बेशक लोगों ने उठकर शिव का नाम नहीं लिया। उन्होंने आपको कोसा पर कोई बात नहीं। कम से कम वो उठकर बैठ तो गए। इस दिन हमारे तंदर की उर्जा में एक टकरितिक चड़ाव होता है। लेके रहना हमारे तंदर के लिए अच्छा नहीं होगा। इसे लंबवद यानि बिल्कुल सीधा रहना चाहिए। आप जितने लोगों को जानते हों उन्हें ये बात बताए। उन्हें आधी रात को फोन करें। पूरी रात हर एक घंटे में अपने परिशितों को फोन करें। भले ही वो आपको कोसें। कोई बात नहीं। वो उठकर बैठतों जाएंगे। आप उन्हें उठाकर एक बहुत बड़ी सेवा कर रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आप सभी हिस्सा लें। चाहे आप यहां हो या कहीं और सीधा बैठें और जागते रहें। यह रात केवल जागरण की रात में रह जाए। बलकि आप सभी के लिए जागरती की रात बन जाए। यही मेरी कामना और आशरवाद हैं कि आप सभी महादेव की कृपा के पात्र बनें। झाल झाल